हमारे अतिती आये हुए हैं उन सभी का विवादन सुविकार करते हुए अब यहां से वो आगे बढ़ते भी हैं इस वक्त भी हम लाइफ तस्वीरे ही आपको राम मंदर परिसर से दिखा रहे हैं जहां साधू संतों का हुजो पराकर उनको नीचे की ओर ले जाए पूजा खत्म करने के बाद अमुवन हमने हिंदु धर में देखाए कि बड़ों का आशिर बात लिया जाता है तो उस वक्त भी पिएम आशिर बात ले रहे थे और अब यहां से वो आगे बढ़ते वे पिएम मोधी प्रान प्रतिश्चा कारिक्रा में हिस्सा लेने के बाद भ अब आगे बढ़ते वे और एके करके उन तमाम बड़े चहरों से मुलाखात करेंगे जो आज के दिन का साक्षी बने हैं जो आज इस एतहासिक पल का गवाह रही हैं और वही राम धोन आपको और साथ-साथ योगी आदत तनात भी मौदित हैं स्क्रीन पर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं ये बहुत बहुत अदभुत तस्वीरे हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी पहले सम्मोदित करते हुए और उसके बाद अब जो बड़ी तादाद में महमान यहाँ पर पहुँचे हैं अब पूरे देश में अब चाहे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी हाथ जोड़कर अभिवादन सभी का स्वीकार करते हुए आगे बढ़ते हुए ये तस्वीरे इस वक्त आपके टीली स्क्रीन पर हम आपको दिखा रहे हैं और ये इंतजाम भी आप देखिए जिस तरीके से यहाँ पर किया गया था ये व बनने के लिए यहाँ पर पहुँचे ए तस्वीरे आपके टीली स्क्रीन पर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं कहीं खेल जगत से जुड़े हुए लोग यहाँ पर आपको ये देखिए सदी के महान आया का मिताब बच्चन मुझे तस्वीर में दिखाई दे रहे हैं उनक के बाद जब संबोधन किया गया तो राम मंदिर मंदिर तो बन गया है लेकिन उसके बाद अब 1000 साल की कैसे यहां से नीव रख देनी है इसका भी जिक्र करते हुए प्रधान मंत्री यहां पर दिखाई दिये और भारत की संस्कृति को आगे बढ़ाते हुए यह आप देख करते हुए कई सारे तो आज इस दुनिया में भी नहीं है लेकिन प्रधान मंत्री ने भी यही कहा कि अब आज उन सभी का आश्रवात भी मिल रहा है साध्वी रदमरा और मुरारी बापू यह सबई साधू संत आपको नसर आ रही है और इन से एक्के करके पिये मोधी मुलाखार पर प्रमात्मा हुए बाबा राम देव भी आपको तस्वीरें में नसर आ रहे हैं इन सभी से बातचीत करते वें क्योंकि पीम के पास वक्त की कमी भी है चार गंटा से जादा वक्त उन्हें नहीं गुजारना था इस चार गंटे में ही पूरा कारिक्रम था और अब इसी तरीके से वो आगे बढ़ हैं साधू संतों की संख्या बहुत जादा है क्योंकि इस अयुद्या नगरी में हर कदम पे आपको साधू संत ही नजर आएंगे देश के चाहे जिस हिससे में आप देखिए प्रभुष राम को अगर मन में प्रगाड आस्थाली अगर कोई पहुंसता है तो उसकी एक्षा ह पर यहां पर बुलाए गया है पहले उन्होंने जो फिल्म जगत से जुड़े वे लोग हैं या प्रिकेट से जुड़े वे लोग हैं और खेल से बिसनेस के बड़े चहरे हैं उन सभी से मुलाखात की और अब ये एक-एक चहरा जो की बेहाद महतुपुन है इन साधू संतो उने बाग कई लंबा संखर्ष देखा हैं जिसमें कई ऐसे भी चहरे हैं जो राम आंदोलन से जुड़े रही हैं राम लला को सापित करने को ले कर मंदर नढमान को लेकर उन सभी की भावनाएं आज अलग ही हैं आज एक तस्वीर ऐसी भावे बौर कर देने वाली इस सामन बेहद खुश है इनमें से कई चहरे आपको टीवी स्क्रीन पर देखते भी आम दिनों में, लेकिन कई ऐसे चहरे जो पर्दे के पीछे भले ही रहते हों, लेकिन उनमें राम को लेकर, मर्यादा पुर्शुत्म राम को लेकर जो आस्था है, जो विचार है और जिस तरीके से वाम जन मानस में उस विचार को फैलानी की कुशिश करते हैं वो हम आए दिन देखते भी हैं कहा जाता है कि राजा राम बनकर अयुधिया से निकले थे बनवास के लिए राम और जब लोटे तो मरियादा पुर्शुत्तम राम हो चुके थे और उस मरियादा पुर्शुत्तम राम के इंतजार में पूरी अयुध्या नगरी जिस तरीके से सजी थी आज अयुध्या की छटा आज अयुध्या की तस्वीरे कुछ अलग नहीं है बिल्कुल ठीक वैसी यह जैसे त्रेता में हुआ करती थी वरकरी वीरशयो हर कोई भारत की सबस्त मत पंतराय की जो अलग अलग धाराये हैं वो आज उनका यहाँ पर समागम हुआ है और पूरी दुनिया चकित रूप में देख रही है कि किस तरीके से वैविध्य में एकता का प्रमाड विविधिता में एकता का प्रमाड बहुरंगी सतरंगी विविधरंगी संस्कृती का आज यहाँ पर संबिलन हुआ है और पूरी दुनिया उल्लासित है संभोता है इसलिए कहा गया है कि मैं एक बिंदू परिपूर सिंधू यह मेरा हिंदू समाज मेरा इसका संबंध अमर मैं व्यक्ति और यहाँ है समाज इससे मैंने प आती हूँ मैं तो समाज का सेवक हूँ मैं तो समश्ट के लिए व्यश्ट का कर सकता बलिदान अभय हिंदू तनमन हिंदू जीवन रग रग हिंदू मेरा परिशे तो निश्चित तोर से एक जो हमारी सतनातन संस्कृती का प्रतीक है वो आज पूरी दुनिया देख रही है इस परम अयुद्याधाम से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी यहां पर दिखाई दिये और ये अब आगे बढ़ते हुए प्रधान मंत्री भी तस्वीरों हमने आपको दिखाए राम मंदिर से ये लाइव तस्वीरे इस वक्त आपके टीव स्क्रीन पर है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से कहीं सारी बड़े बाती भी अपने संबोधन के दौरान कहीं गई हैं आपको मैं ये भी बता दूँ कि प्रधान मंत्री ने जब उस समय का भी जिक्र किया ये देखे तस्वीर आपके टीवी स्क्रीन पर जैकी श्रॉप आपको इस तस्वीर में दिखाई दे रहे यानि कि कोशिश आज के लिए ये की गई है कि चाहे वो फिल्म जगत से जुड़ हुए लोग हो चाहे वो क्रिकेट से तालुक रखते हो चाहे व्यापार से जुड़े हुए बड़े चेहरे हो लेकिन जो पूरे देश में किसी ना किसी रूप में लोगों को प्रेड़ना देते हैं लोगों के लिए बहुत महत्व रखते हैं उन सभी को आज यहां पर निम जब छोटे से छोटा व्यक्ती भी अपना योगदान कैसे देता था और प्रधान मंत्री ने ये भी कहा कि अगर आपको कभी लगता है कि मैं बहुत छोटा हूँ मैं बहुत जादा योगदान समाज के लिए नहीं दे सकता तो फिर आप उस गिलहरी के बारे में सोचिए प्रभू श्री राम का ये भव्य दिव्य मंदर जब भी आप यहाँ पर जाएंगे आपको हमेशा याद दिलाएगा मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम की जिन्होंने लंबा संगर्ष किया 14 वर्ष का वनवास लेकिन उसके बाव बाद आप देखिए कि जो उनके आदर आज तक भी हम उनहीं को मानते आए हैं और ना सिर्थ प्रभू श्री राम यहां पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने जब संबोदित किया तो उन्होंने हनुमान जी का भी जिक्र किया उनकी तरफ से छोटे-छोटे पात्र भी जो रामायन कांड से जुड़े रहे हैं उनका भी जिक्र किया गया अब यह तस्वीरे इस वक्त आपके टीवी स्क्रीन पर हम आपको दिखा रहे हैं जो लोग यहां पर पहुंचे थे मुझे इस तस्वीर में जरूर दिखाई दे रहा है कि अब शायत सब यहां से दर्शन कर पाएंगे यह दर्शन के लिए जो मेहमान यहां पर आये थे अब आगे बढ़ते हुए आपको यहां पर दिखाई दे रहे हैं क्योंकि अब राम लला के प्रान प्रतिष्ठा हो चुकी है अब सभी को इंतजार था कि वो अंदर से जो अभी तर्शन के लिए जाते हुए दिखाई दे रहे हैं बहुत खुबसूरत मूर्टी का भी चैयन किया गया वो भी एक तरफ आपकी टीवी स्क्रीन पर हम आपको दिखा रहे हैं पीस सदियों का इंतजार खत्म हुआ अभूत पूर्व धैरे हम सब ने रखता और उसके बाद हमें राम लला धरोर के रूप में मिले हैं प्रधान मंतरी के शब्त थे बेहत खुश थे वो उन्होंने का कि अब सदियों का इंतजार आप राम लला जो हैं वो टेंक प्रगट दीनिकरपाला कौशल या हितकारी अद्बुत रूप बजारी बुनिमनहारी नमस्कार जैसिया राम बहुत स्वागत है आप सभी का आप देख रहे हैं न्यूजेचीन मादरप्रदेश 36 गर्ड मैं हूँ अपरना आपके साथ और हर कोई समय बढ़ाई गीत का रहा है यहां पर आरंधी आनंद देखने को मिल रहा है यह स्पेशल कवरेज आप देख रहे हैं आयोध्या से और मैं आपको बताऊंगी किस तरह से भव्य मंदिर में राम लला अब विराज मान हो चुके है और सबने उनके दर्शन किये जो यहां मंदिर में मौझे नहीं थे वो घर बैठे टीवी स्क्रीन पर न्यूज एटीन की टीवी स्क्रीन पर राम लला के दर्शन कर आनंद्ध हो रहा था और बस यही कह रहा था कि राम तेरे ही नाम का है सहारा क्योंकि राम ही है जीवन का अधार आपको दिखाते हैं वो तस्वीरे जो अलग-अलग कामरों से ली गई जब राम लला के नए विग्रह की नूतन विग्रह की प्रान प्रतिष्ठा की गई और उस समय मंदर के गर्बगरी में पांच सदस्य से ही मौजूद रहे मुख्य यजमान प्रधार मंतरी मोदी के हाथो राम लला के नूतन विग्रह की प्रान प्रतिष्ठा की गई वो तस्वीर टीवी स्ट्रीन पर आप देख रहे हैं और जैसे ही राम लला की ये भव्य तस्वीर सब ने देखी हर कोई बस मंतर मुख्य उन्हें देखता ही रह गया पांच साल के बालक के रूप में उनकी ये प्रतिमा जिसकी प्रान प्रतिष्ठा की गई देखे शामल रंग और किस तरह यहां आभूशनों से प्रतिमा को सजाया गया था जैसे एक बालक का सौम में रूप होता है एक मुस्कुराहट होती जो सभी का दिल सभी का जो ध्यान है अपनी तरफ खीच लेती है वैसे ही इसे प्रतिमा को बनाया गया सालों की मैनत के बाद और उसके बाद मैसूर के शिल्पकार अरुन योगी आजा की इस प्रतिमा का चैन हुआ जिसकी आज प्रान प्रतिष्ठा की गई और आप प्रधान मंति नरेंदर मोदी को भी देख पा रहे है साश्टान प्रणाम उन्होंने किया प्रान प्रतिष्ठा करने के बाद विदिवत पूजन अर्चन किया गया और जिसने भी देखा अपने रामलला को वो देखता रह गया भव्य मंदर में अब रामलला ठाट से विराजमान हो चुके है और यहां मंदर परिसर में आठ हजार अलग-अलग शेत्रों के अतिविशिष्ट महमान मौजूद रहे और इस दोरान सभी के हातों में घंटियां दी गई और सभी घंटियां बजाते रहे ट्रस्ट के मासचेव चंपत राय उन्हें पल-पल घंटित वहां हो रहा था उसकी जानकारी दे रहे थे